दोस्तों विलकम बेक बात करेंगे आज के इस वीडियो में X-Empire से जोड़ी कुछ important और latest updates की क्योंकि यहाँ पर आज हो चुका है final day 30 of September जहाँ पर इनकी mining end हो जाएगी final task क्या करना है अगर आपको airdrop चाहिए airdrop के लिए eligible होना है तो यहाँ पर final task team की तरफ से share किया गया है उसके बारे में बात करेंगे इसके अलावा कुछ other updates यहाँ पर जो आ रही है लेकिन सबसे पहला काम करना अगर आप telegram से connected नहीं है तो हो जाएगी link वीडियो की description में है साथी comment box में pin किया हुआ है वहाँ से जुड़ जाएंगे तो हर एक update आपको instantly provide की जाएगी ताकि लिकत परिशानी ना आए जब यहाँ पर एक से एंपायर या फिर कोई सा भी अधर प्रोजेक्ट एड्रोप distribute करेगा that means token allocate करेगा तो यहाँ पर सबसे बिलेगरम बात करें आज फाइनल दे है अब जो criteria है वो आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ अगर आप eligible होना चाहते एड्रोप के लिए पहले ही मैंने आपर आपको जो एक criteria है उसके बारे में लगातार बता हुआ था और दूसरा भी यहाँ पर आप team ने खुद mention कर दिया है जो यहाँ पर team ने पहले mention नहीं किया था अब X-Empire की team ने इनका जो telegram channel है वहाँ से भी update दे दिया है सबसे पहले वही आप देख लीजे इनका यह कहना है कि ऐसा लग रहा है कि यह बहुत सही समय है आपके लिए कि आप यहाँ पर वालेट को connect कर ले और यहाँ पर transaction को complete कर ले आप यह किस transaction की बात कर रहे है यह tone की बात कर रहे है जिसको पहले भी मैंने आपसे कहीं बार mention किया हुआ है कि wallet तो connect करना ही है क्योंकि airdrop चाहिए तो wallet connect होना चाहिए दूसरा यहाँ पर जब हम wallet connect कर लेते हैं quest के section पर जाते हैं तो यहाँ पर लिखा आता है कि अगर आपने transaction किया हुआ है तो आप eligible है airdrop के लिए team ने इसको अभी तक mention नहीं किया था लेकिन अब यहाँ पर directly से mention किया ह that means यहाँ पर यह airdrop का criteria हो सकता है अगर आप यहाँ पर transaction कर रहे हैं तो आप यहाँ पर airdrop के लिए eligible होने वाले हैं वैसे ऐसा नहीं का हुआ है you should that means यहाँ पर करना ही पड़ेगा यह नहीं का हुआ है लेकिन फिर भी मुझे लगता है यह तो यहाँ पर compressor यह आजकल पाइब करवा रहा है कुछ एक टोन करवा रहा है पहले वाले प्रोजेक्ट हैं पर 0.1 में ही काम चला लेते थे अब यहाँ पर mining का phase जो है वह खत्म हो रहा है लिस्टिंग नहीं हो रही है यह चीज आपको समझना है ना ही यहाँ पर TG हो रहा है token generation event हो रहा है मतलब आपक इसके supply उसके price का अंदाज लगा सकते हैं अब यहाँ पर अगर आप देखे timing क्या दिया हुआ है 18 UTC dat means यहाँ पर शाम का समय होगा यह September 30 आज का 6 बजे इनके time करूसर हमारे time करूसर साड़े 5 घंटे हम आगे चले जाते हैं तो कितना हो जाता है वो हो जाता है साड़े 11 बता देता हूं ठीक है यह तो eligible होने के लिए था लेकिन airdrop किस basis पर मिलेगा वो यहाँ पर बता देता हूं coins per hour आपका PPH कितना चल रहा है सबसे पहला काम करना PPH बताओ comment box में coin millions बताओ और number of invite भी बता दो क्योंकि शायद वो बहुत कम होगे यह तीन ऐसे basic factor है या main point आप यह ने कहें airdrop के जो यहाँ पर airdrop का criteria है जो आपका airdrop का amount decide करने वाले हैं जिसको team ने इनका जो x empire का bot है उसके उपर भी पहले ही यहाँ पर mention कर दिया था कि इन तीनों के best पर ही आपको airdrop मिलेगा तो दो चीज़े आपको याद रखना है eligible होने के लिए क्लिए क्या करन और यहाँ पर 4th level मैंने भी आपसे पहले का हुआ है 4th level minimum है अगर आप 4th level तक नहीं पहुचे काफी लोग पहुच चुके हैं तो 4th level तक तो आपको पहुचना है 4th level पर पहुच चुके हैं आपका coins per hour भी बढ़ जाएगा coin balance तो बढ़ता रहेगा number of invites नहीं किया हो हैं तो आप कर सकते हैं अब X empire पर हम आ जाते हैं यहाँ पर कुछ चीजें जो हैं वो आपको बढ़ा देते हैं क्या changes हुए हैं या नहीं हुए हैं X empire का bot open हो गया बहुत अच्छी बात है विसे यह open नहीं होता था holders की बात करें 45 million प्लस यहाँ पर holders हो चुके हैं जो इस पर work कर रह 25, 30, 50, 100 से उपर हो चुका है दोस्तों बहुत यहाँ पर ज्यादा competition मुझे लगता है इस airdrop में होने वाला है मतलब अगर coins per hour के basis पर भी मिलेगा ना तो यहाँ पर बड़े-बड़े users हो चुके हैं जिन्होंने अच्छा खासा coin per hour कर लिया है क्योंकि उन्होंने हर एक task complete कि और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर तीनों जो points से airdrop के criteria के उनको यहाँ पर यह importance दे एक ही basic point के इसाब से आपर airdrop distribute नहीं करें मतलब coins per hour आपका balance और उसके बाद referral इन तीनों को यहाँ पर इन्होंने महत्व देना चाहिए otherwise अगर यहाँ पर importance दिया गया referral को तो फिर वो users य आएंगे जिन्होंने ज्यादा referral नहीं किया लेकिन यह जो task है यह complete किये लगातार यहाँ पर riddle आ रहा है जो complete किया coins per hour बढ़ा है तो अब यहाँ पर हम आजाते हैं airdrop के section पर यहाँ पर जैसे ही आते हैं आपको सब कुछ दिखाई देगा wallet connect करो सबसे पहला काम make a tone transaction इस प confirm कर देगी 2.88$ का यहाँ पर यह tone मांग रहा है अभी listing नहीं हो रही है listing को लेकर भी यहाँ पर काफी ज़्यादा rumors देखने को मिल रहे हैं लेकिन listing के लिए आपको wait करना पड़ेगा listing यहाँ पर कब होगी मुझे लगता है 10 से 15 दिनों में listing की जो announcement है वो team के द्वारा कर दी जाए यह deduct हो गया बहुत जल्दी यहाँ पर इकाटता है that means यहाँ पर tone की पर से हमारा amount जो है वो deduct हो चुका है अब देखते हैं यहाँ पर ही क्या शो कर रहा है airdrop पर गए make a tone transaction यह तो हो चुका है if you already send a transaction go to the quest and click check action यहाँ पर open quest करा और check action पर click किया तो यहाँ पर देखते हैं हमारा transaction complete हुआ है कि यह देखिए यह line जो लिखी है na send transaction to be able receive airdrop अगर आपको airdrop के लिए able होना है तो आपको transaction करना पड़ेगा transaction करने के बाद आईए यहाँ यहाँ पर यह check action पर लिखा हुआ था ना इस पर click कर दिए अब यह checking करेगा checking करने के बाद यहाँ पर आपको क खासा amount लग रहा है अब इतना amount यहाँ पर जो dog से कमाया हुआ है वही समझे जहाँ पर हमने use किया है कई लोगों ने यहाँ पर withdrawal माल लिया लेकिन मेरा यह मानना है tone की उपर पर कुछ amount रखा करें अगर आप किसी भी tape to earn project पर यहाँ पर work कर रहें क्योंकि वह amount यहाँ पर यह भोच चुगा है ठीक है फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ हम आ जाते हैं माइनिंग के उपर आप देखिए यहाँ पर क्या लिखा आ गया है donate पहले आ रहा था airdrop अब लिखा हो रहा है donate तो ठीक है तो हमने यहाँ पर donate कर दी आप क्या पूल रहा है 0.1 टोन भी तो otherwise अगर आपका coins per hour यहाँ पर 5 billion, 2 billion, 3 billion से उपर है coins भी अच्छे खासे हैं और उसके अलावा आपने 15-10 लोगों को invite किया हुआ है तो आप कर सकते हैं यहाँ पर इतना amount तो ही निकाल कर देगा और इससे later एक dedicated video हम बना देंगे अभी तो listing दूर है price कितना रहेगा आपको कितना amount मिल सकता है यह सब कुछ यहाँ पर clear हो जाएगा टेलिग्राम से connected हो जाना चैनल को subscribe कर लेना अब हम आपको मिलते किसी अधर update के साथ thank you